जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with M SPP channel में। दोस्तों, ये लिस्टिंग का चौथा वीडियो है और इसमें मैं महत्वपूर्ण विषय पर वीडियो लेकर आया हूँ। देखिए, इसमें कांग्रेस अधिवेशन, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन हुए थे, कब और कहाँ हुए थे, उससे संबंधित है ये लिस्टिंग और बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे कई बार प्रश्न पूछे गए हैं और संभावनाएँ रहती हैं कि एक प्रश्न इससे हमेशा ही पूछा गया है, ठीक है। तो आप इसको एक दो बार देखिए वीडियो को और इससे अपनी अंडरस्टैंडिंग बनाइए और क्लियर कीजिए, या आप नोट्स बना लीजिए, नोट्स बना के उसको रिवाइज़ करिए और तब आपका जो है ये एक भी अगर इससे कोई प्रश्न बनता है तो वो आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। तो इससे पहले भी मैंने तीन लिस्टिंग वाले तीन चार वीडियोस बनाए हैं, तीन वीडियोस, तो उनको भी आप देख लीजिए, उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पर, ठीक है। आप, मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, आप उसको देख लीजिएगा। उसको देख लेंगे तो आपका बहुत, ये समझिए कि आप उसमें से तीन चार क्वेश्चन, इन जो ये जो लिस्टिंग है उसमें से आपको दो तीन क्वेश्चन मिल जाएंगे आराम से, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। तो आप इसको बहुत ही ध्यान से और दिमाग में बिठा दे जाइए आप, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें तो कांग्रेस के जो अधिवेशन हुए हैं उनके बारे में, ये कहाँ और कब हुए हैं और कुछ उसमें जो कुछ विशेष बातें हैं उनको भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, ठीक है, उसको भी बताता चलूँगा मैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला अधिवेशन जो है स्थापना के साथ ही अठारह सौ पचासी में बम्बई में हुआ था। वेमेस, ये वेमेस चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी थे अध्यक्ष। इसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, तो ध्यान रखिएगा। पहला जो हुआ था वो अठारह सौ पचासी बम्बई और डब्ल्यू सी बनर्जी ये अध्यक्ष थे और इसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, ठीक है। दूसरा अठारह सौ छियासी कलकत्ता में हुआ था, दादा भाई नौरोजी। तीसरा जो है याद रखिएगा, ये दादा भाई नौरोजी पहले जो गैर हिंदू अध्यक्ष थे ये, ठीक। और तीसरा जो है अठारह सौ सतासी मद्रास में हुआ था, बदरुद्दीन तैयब जी, ये प्रथम, प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष, ठीक है, प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन? बदरुद्दीन तैयब जी। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, महत्वपूर्ण है ये, ठीक है। ये सब जो शुरुआत के आठ दस जो अधिवेशन हुए हैं कांग्रेस के, बहुत ही महत्वपूर्ण है और कई बार पूछा गया है ये, ठीक है। पांचवा, चौथा जो अधिवेशन हुआ है वो इलाहाबाद में हुआ है, जॉर्ज यूल, वो प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे, ठीक है, जॉर्ज यूल। पांचवा 1889 में सर विलियम बेडनबर्न, ठीक। छठवां 1890 कलकत्ता में सर फिरोज शाह मेहता।
सातवां अठारह सौ इक्यानबे नागपुर में पी आनंद चार्लू। आठवां अठारह सौ बानवे में इलाहाबाद में फिर डब्ल्यू सी बनर्जी, याद रखिएगा। नौवां जो है अठारह सौ तिरानबे लाहौर में दादा भाई नौरोजी। दसवां जो है अठारह सौ चौरानबे मद्रास अल्फ्रेड वेब। ग्यारहवां अठारह सौ पंचानबे पूना में सुरेंद्रनाथ बनर्जी। बारहवां अठारह सौ छियानबे में कलकत्ता कलकत्ता में हुआ था। इसमें रहीमतुल्ला सयानी, ये महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि पहली बार यह, ये इसी अधिवेशन में वंदे मातरम गाया गया था, ठीक, याद रखिएगा। बारहवें अधिवेशन में अठारह सौ छियानबे में कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था ये, और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो रहमतुल्ला सयानी, याद रखिएगा। तेरहवां अठारह सौ सत्तानबे अमरावती में सी शंकर, शंकरन नायर। चौदहवां ये अठारह सौ अट्ठानबे मद्रास में आनंद मोहन दास। पंद्रहवां जो है अठारह सौ निन्यानबे लखनऊ में रोमेश, रमेश चंद्र दत्त, ठीक। सोलहवां उन्नीस सौ में लाहौर में हुआ था एन जी चंद्रावरकर। सत्रहवां जो है सेवनटीन्थ उन्नीस सौ एक कलकत्ता में दिनशा एदुलजी वाचा, ठीक। अठारहवां एटीन्थ ये 1902 में अहमदाबाद में सुरेंद्र नाथ बनर्जी। उन्नीसवां उन्नीस सौ तीन में मद्रास में हुआ था लाल मोहन घोष। बीसवां उन्नीस सौ चार में सर हेनरी कॉटन, ठीक। नेक्स्ट देखिए, इक्कीसवां उन्नीस सौ पाँच में बनारस में हुआ था गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में। बाईसवां उन्नीस सौ छः कलकत्ता में, ये महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है कि पहली बार यहाँ पे दादा भाई नौरोजी ने स्वराज शब्द का प्रयोग किया था। ये कई बार प्रश्न पूछा गया है कि किसने स्वराज शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था, तो दादा भाई नौरोजी, याद रखिएगा। और कहाँ पे किया था, तो कलकत्ता अधिवेशन में, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में, ठीक, 1906 में। तेईसवां 1907, ये इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि यहाँ पर कांग्रेस में फूट पड़ी थी, ये सूरत फूट के नाम से जानी जाती है। 1907 में जो अधिवेशन हुआ था उसमें सूरत फूट के नाम से जानी जाती है। इसके अध्यक्ष के बारे में पूछा गया है, कई बार पूछा गया है, तो याद रखिएगा डॉक्टर रास बिहारी घोष, ठीक। आगे बढ़ते हैं, चलिए चौबीसवां देखिए 1908 में रास बिहारी घोष ही थे, ठीक है, यहाँ पे कांग्रेस का संविधान का निर्माण हुआ। पच्चीसवां उन्नीस सौ नौ में लाहौर में मदन, पंडित मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में हुआ। छब्बीसवां उन्नीस सौ दस इलाहाबाद में विलियम वेडरबर्न, ठीक है। सत्ताईसवां उन्नीस सौ ग्यारह कलकत्ता में पंडित बिशन नारायण पहली बार धर, ये 1911 का भी महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण इसलिए है कि यहाँ पर पहली बार जनगण मन गाया गया था, तो याद रखिएगा। इधर हमने बताया था आपको बारहवां अठारह सौ छियानबे जो पहली बार वंदे मातरम गाया गया था, और 1911 में पहली बार जनगण मन गाया गया था। ये कहाँ पे? कलकत्ता में, ये भी कलकत्ता में ही। इनके अध्यक्ष याद रखिएगा, यहाँ पर रहीमतुल्ला सयानी थे पहले में जब वंदे मातरम गाया गया, और यहाँ पे पंडित बिशन नारायण धर ये जनगणमन के समय पर अध्यक्ष थे जब गाया गया था, ठीक है।
अट्ठाईसवां देखिए 1912 बांकीपुर में हुआ था, आर एन माघोलकर। उन उन उनतीसवां जो है 1913 कराची में नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर। तीसवां 1914 में मद्रास में हुआ था, भूपेंद्र नाथ बसु। इकतीसवां 1915 में बम्बई में सत, सर सत्येंद्र नाथ प्रसन्न सिन्हा, ये एसपी सिन्हा जो हैं उनके अध्यक्षता में 1915 में। इसमें लॉर्ड वेलिंगटन ने भी भाग लिया था, याद रखिए ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। 1915 में जो बम्बई में हुआ था अधिवेशन, उसमें लॉर्ड विलियम वेलिंगटन, ये उस समय अध्यक्ष, ये वायसराय नहीं थे ये, ठीक है, लेकिन इन्होंने भाग लिया था उसमें। बत्तीसवां जो है 1916 लखनऊ, ये लखनऊ पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा, लखनऊ समझौता के नाम से भी जाना जाता है ये। अंबिका चरण के अध्यक्षता में हुआ था और मुस्लिम लीग से समझौता हुआ था इसमें, ठीक है, इसीलिए इसको लखनऊ समझौता बोलते हैं। जो सूरत में फूट पड़ी थी 1907 में, वो जाकर के लखनऊ में 1916 में समझौता हुआ, गरम दल और नरम दल में हुआ ही, प्लस कांग्रेस और लीग में भी समझौता हुआ, इसलिए इसको समझ लखनऊ समझौता के नाम से भी जानते हैं। तैंतीसवां जो है 1917 कलकत्ता में, बहुत महत्वपूर्ण क्योंकि श्रीमती एनी बेसेंट प्रथम महिला अध्यक्ष के रूप में नियुक्त की गई थी, ठीक है। तो याद रखिएगा ये प्रश्न कई बार पूछा गया है कि कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन, तो एनी बेसेंट। ये नेक्स्ट देखिए, ये विशेष अधिवेशन बुलाया गया था 1918 में बम्बई में ही, हसन इमाम, ठीक। ये चौंतीसवां 1918 दिल्ली में पंडित मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में, ठीक है। पैंतीसवां, यहाँ तक हमने देखा चौंतीसवां, ये पैंतीसवां है 1919 अमृतसर में पंडित मोतीलाल नेहरू के अध्यक्षता में। छत्तीसवां 1920 नागपुर में सीवी राघवाचारी। ये देखिए इसमें कांग्रेस के संविधान में परिवर्तन किया गया था और यही नागपुर की अध्यक्षता में ही असहयोग आंदोलन को भी मंजूरी मिली थी, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, एडिशनल फैक्ट आप याद रखिएगा कि जो छत्तीसवां उन्नीस सौ बीस में नागपुर में अधिवेशन हुआ था, इसी में सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा नहीं, असहयोग आंदोलन, ठीक, असहयोग आंदोलन को यहीं पे अनु वो मंजूरी मिली थी इसको, कांग्रेस द्वारा इसको मतलब सत्यापित किया गया था कि हाँ निर्णय लिया गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा, विशेष अधिनियम भी एक बुलाया गया था 1920 में कलकत्ता में, लाला लाजपत राय थे उसमें। सैंतीसवां 1921 में अहमदाबाद में हुआ था, हकीम अजमल खान। अड़तीसवां ये 1922 में गया में हुआ था, पूछा गया है, bpsc वाले ध्यान देंगे। देशबंधु चित्तरंजन दास थे इसमें, सी आर दास आ, ये इसके अध्यक्ष थे। उनचालीसवां 1923 काकीनाडा में मोहम्मद मौलाना मौलाना मोहम्मद अली, ठीक, विशेष सत्र बुलाया गया था 1923 दिल्ली में, जिसमें अबुल कलाम आज़ाद बने थे अध्यक्ष और ये सबसे युवा अध्यक्ष थे। याद याद रखिएगा, ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है कि सबसे युवा अध्यक्ष कौन थे? तो वो बने थे मौल ये अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है। चालीसवां उन्नीस सौ चौबीस बेलगाम एकमात्र ऐसा कांग्रेस का अधिवेशन जिसमें महात्मा गांधी ने अध्यक्षता की थी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये पूछा जाता है कि एकमात्र ऐसा कांग्रेस का अधिवेशन कौन सा हुआ या कहाँ पर हुआ था जिसमें महात्मा गांधी ने अध्यक्षता की थी। तो एक ही है, उसके बाद नहीं किया उन्होंने, कहीं भी अध्यक्षता नहीं की। 1924 में बेलगांव के अधिवेशन में, ठीक, याद रखिएगा बेलगाम कर्नाटक में है। इकतालीसवां 1925 कानपुर में श्रीमती सरोजिनी नायडू, ये भी महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी ये। प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट और प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू, ठीक है। तो याद रखिएगा 1917 और 1925, ठीक। तो दो ही तीन महिलाएँ हैं जिन्होंने अध्यक्षता की है, तो याद रखिएगा वो तीन ईयर याद रखिएगा। 1917 हो गया, एक 1925 हो गया, एक आगे आएगा अभी देखना 1933 में आएगा। बयालीसवां जो है 1926 गुवाहाटी में एस श्रीनिवासन अयंगर, ठीक। सदस्यों हेतु खादी वस्त्र अनिवार्य किया गया इसमें, याद रखिएगा 1926 में गुवाहाटी अधिवेशन में। तैंतालीसवां उन्नीस सौ सत्ताईस मद्रास में डॉक्टर एम ए अंसारी, पूर्ण स्वाधीनता की मांग की गई थी, ठीक है। चौवालीसवां उन्नीस सौ अट्ठाईस कलकत्ता में पंडित मोतीलाल नेहरू, याद रखिएगा इनका क्रोनोलॉजी भी पूछा जाता है, ठीक है। पैंतालीसवां उन्नीस सौ उनतीस लाहौर अधिवेशन पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में यहीं पे पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, ठीक है, याद रखिएगा उन्नीस सौ उनतीस में। छियालीसवां उन्नीस सौ इकतीस कराची का अधिवेशन जिसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल ने अध्यक्षता की थी, मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी। ये सब प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। अच्छा एक चीज़ ये देखिए 1930 में कोई अधिवेशन नहीं हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। कहीं अगर 1930 में कोई अधिवेशन आपको दिखे मैचिंग में, लिस्टिंग में दे दिया, तो वो ध्यान रखिएगा 1930 में कोई कोई भी नहीं हुआ था, ठीक है। नहीं तो ऐसे दे देगा उन्नीस लाहौर अधिवेशन 1930, तो याद रखिएगा वो गलत है, ठीक। छियालीसवां उन्नीस सौ इकतीस में कराची में सरदार वल्लभ भाई पटेल बता दिया मैंने आपको। सैंतालीसवां उन्नीस सौ बत्तीस दिल्ली में अमृत रणछोड़ दास सेठ, इन्होंने की थी अध्यक्षता। अड़तालीसवां उन्नीस सौ तैंतीस देखिए कलकत्ता में श्रीमती नेल्ली सेन गुप्ता, मैंने बताया ना अभी आपको, तीन तीन वर्ष याद रखिएगा। 1917 में एनी बेसेंट, 1925 में सरोजिनी नायडू और ये 1933 इसमें नेल्ली सेन गुप्ता, ठीक। तो ये तीन महिलाओं ने अध्यक्षता की है, याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। उनचासवां उन्नीस सौ चौंतीस बम्बई में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पचासवां उन्नीस सौ छत्तीस में लखनऊ पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। इक्यावनवां जो फिफ्टी फर्स्ट फैजपुर में एकमात्र ऐसा जो कांग्रेस का अधिवेशन जो गाँव में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। और उसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने की थी, फिफ्टी फ़र्स्ट, ठीक है। बावनवा जो है उन्नीस सौ अड़तीस हरिपुरा में सुभाष चंद्र बोस पहली बार चुने गए थे। दूसरी बार उन्नीस सौ उनतालीस में जब तिरपनवा हुआ, ठीक है, उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी में, तब भी सुभाष चंद्र बोस ही जीते थे, मगर इन्होंने इस्तीफा दे दिया था, त्याग पत्र दे दिया था, क्योंकि गांधी जी से कुछ मनमुटाव हो गया था ये चुनाव को लेकर के, तो इन्होंने छोड़ दिया था, ठीक है। उसी के बाद से इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक और ये सब फिर इन्होंने स्थापना की थी। 1940 रामगढ़ का अधिवेशन जिसमें अबुल कलाम आज़ाद ने अध्यक्षता की थी, ठीक है। 1946 में मेरठ में आचार्य जे बी कृपलानी, ये आज़ादी के समय यही थे अध्यक्ष, ये प्रश्न पूछा भी गया है और महत्वपूर्ण है काफ़ी, तो याद रखिएगा कि आज़ादी के समय कौन था अध्यक्ष, तो ये थे जे बी कृपलानी जी, ठीक है। छप्पनवा जो 1948 में हुआ वो जयपुर में बी पट्टाभि सीतारमैया। सत्तावनवा उन्नीस सौ पचास नासिक में पुरुषोत्तम दास टंडन, तो याद रखिएगा ये अंतिम था जो कि पुरुषोत्तम दास टंडन जी ने अध्यक्षता की थी, तो बहुत महत्वपूर्ण है ये, ठीक है। देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली में हुई विशेष अधिवेशन के अध्यक्ष थे, याद रखिएगा। और एक चीज़ इसमें ये बताना चाहूँगा, यहाँ पर जो सुभाष चंद्र बोस ने सुभाष चंद्र बोस जी ने ये जब अध्यक्षता छोड़ी तो उसके बाद किसने अध्यक्षता की थी उसकी, तो ये प्रश्न पूछा गया है। ये ये यूपी पीसीएस में या UP triple S C PET PET के एग्ज़ाम में ये शायद आया था, तो उसमें पूछा गया था कि किसने अध्यक्षता की थी, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने, ठीक। चलिए आई होप कि ये जानकारी, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, अच्छी लगी होगी ये जानकारी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए अगर कुछ डाउट है तो। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसको प्रेस कर लीजिए, ताकि वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहेगा, ठीक है। तो ऐसे ही लिस्टिंग वाले वीडियोज़ मैं बनाता रहूँगा, लाता रहूँगा आपके लिए। और ये बहुत ही क्रिस्प, छोटा और क्रिस्प जानकारियाँ हैं ये, इनसे आपको हंड्रेड परसेंट आपको आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे अगर आपने इनको एक दो बार रिवाइज़ कर लिया तो, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। धन्यवाद, जय हिंद।